राधे श्याम जी का दो मंजिला मकान रंग बिरंगी बातियों से जगमगा रहा था कि कैटरर्स किचन में खाने का स्वाद बढ़ाने में लगे हुए थे। मेहमानों को कोई पेप्सी सर्व कर रहा था तो कोई आइसक्रीम। वे स्वयं सिर पर गुलाबी रंग का साफा बांधे और हाथों में हिसाब वाला बैग लिए सबको निर्देश दे रहे थे कि बारातियों के स्वागत में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। उनकी बड़ी बेटी पूनम की आज बारात आ रही है। आज तो वह उनकी बेटी है, लेकिन कल वह पराई हो जाएगी। यही सब सोच रहे थे कि मिसेज राधेश्याम ने उनसे कहा, सुनिए, बारात आने का समय हो गया है और आपकी लाडली है कि अभी तक दरवाज़ा बंद किए बैठी है, अकेले ही तैयार हो रही है, सहेलियों को भी बाहर कर दिया है, मेरी तो सुन ही नहीं रही है। अब आप ही जाकर अपनी लाडली का दरवाज़ा खुलवा आइए। अच्छा अच्छा आता हूँ, कहकर राधे श्याम जी ने पूनम के कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। तब भीतर से कोई आवाज़ नहीं आई तो उन्होंने दरवाज़ा खटखटाते हुए कहा, बेटी, बारात आने में कुछ ही देर बाकी है, दरवाज़ा खोलकर तू भी आकर अपनी बारात देख ले। लेकिन फिर भी कोई उत्तर नहीं मिला तो किसी अनहोनी की आशंका से वह घबरा उठे। घर मेहमानों से भरा हुआ है, कुछ ऊंच नीच हुआ तो लोग थू थू करने लगेंगे। उन्होंने धीरे से पत्नी के कान में कुछ कहा और अपने एक परिचित को राजदार बनाकर कहा कि खिड़की के रास्ते अंदर जाकर देखें कि आखिर माजरा क्या है। कुछ ही देर में वह वापस आ गया और उन्हें एक कागज़ का टुकड़ा थमा दिया, जिसे पढ़कर उनके पैरों तले ज़मीन निकल गई। उस कागज़ में पूनम ने लिखा था, पापा, मैं रोशन से प्यार करती हूँ। हमने कल ही कोर्ट मैरिज कर ली थी। अब मैं उसी के साथ बनारस जा रही हूँ। मुझे माफ़ कीजिए। सॉरी पापा, सॉरी मम्मी। राधे श्याम जी और उनकी पत्नी का चेहरा सफ़ेद पड़ गया था। बैंड बाजे की आवाज़ उनके कानों में सुनाई दे रही थी। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। दोनों ने अपने आप को संयत किया और मुस्कुराते हुए बारातियों का स्वागत करने लगे। माला पहनाने के बाद राधे श्याम जी वर के पिता को एक कमरे में ले गए और बेटी का लिखा कागज़ दिखाते हुए हाथ जोड़कर बोले, भाई साहब, बेटी ने तो मेरी नाक कटा दी है।
आप चाहें तो मुझे भला बुरा कहकर अपना भड़ास निकाल लीजिए और वापस बारात ले जाकर मेरे चेहरे पर कालिख पोत दीजिए। मैं आपका गुनाहगार हूँ, कहते हुए रोने लगे। वर पक्ष के पिता सुलझे हुए इंसान थे, दुनियादारी को भली भांति समझते थे। उन्होंने राधे श्याम जी के आँसू पोछे और कहा कि जो होना था वो तो हो चुका, बारात वापस ले जाने में तो हमारी भी बदनामी होगी। अगर आप मुनासिब समझें तो अपनी छोटी बेटी सुमन हमें दे दीजिए। जी सुमन, राधे श्याम जी की आवाज़ लड़खड़ाने लगी। वह कुछ कहते उससे पहले ही सुमन वहाँ आ गई और वर के पिता से बोली, अंकल, पापा तो कुछ नहीं बोल पाएँगे, लेकिन मैं तैयार हूँ, बस मुझे दस मिनट दे दीजिए, तब तक आप अपने मेहमानों को। हाँ हाँ बेटी, क्यों नहीं, कहते हुए उन्होंने राधे श्याम जी के कंधे पर हाथ रखकर उन्हें आश्वासन दिया और बाहर आकर अपने बेटे से बात करने लगे। सुमन ने आदित्य को मैसेज किया, आदित्य घर पर बारात खड़ी है और दीदी घर से चली गई है। मैंने तुमसे विवाह करने का प्रॉमिस किया था, लेकिन अब दीदी के इस तरह से चले जाने से पापा की इज्जत पर जो दाग लगा है उसे धोना भी मेरा फ़र्ज है। तुम क्या कहते हो? आदित्य ने जवाब दिया, सुमन मैं तुम्हारे फैसले के साथ हूँ, प्राउड ऑफ यू। पढ़कर श्रद्धा की आँखें नम हो गई। अपने चेहरे पर खुशी लाने का प्रयास करते हुए वह दुल्हन के कपड़े पहनकर सजने लगी। शुभ मुहूर्त में राधेश्याम जी और उनकी पत्नी ने बेटी का कन्यादान करके उसे विदा किया। पूनम और श्रद्धा एक ही डाली के फूल थे, लेकिन दो रंग और दो स्वभाव के। एक ने पिता की पगड़ी उछाली तो दूसरे ने उसे फिर से पहनाकर सिर का ताज बना दिया। एक ने गलती की तो दूसरे ने सहर्ष अपनी इच्छा का त्याग करके माता पिता के सम्मान की रक्षा की।
कहानी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए।